हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताएंगे PF संबंधी एक और बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी एक PF मेंबर हो, आपका भी किसी कंपनी या संस्था में आप काम करते हो और वहां पर आपको कंट्रीब्यूशन मिलता है या PF का पैसा आपका कटता है और वह आपके PF अकाउंट में जाता है, तो दोस्तों उस PF के पैसे को आप किस प्रकार से निकाल सकते हो, आपको इस प्रोसेस से मैं आपको बताऊंगा, इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि आप खुद से आप अपने मोबाइल की सहायता से अपना PF का पैसा निकाल पाओगे। ठीक है, उसके लिए बस आपका बैंक अकाउंट नंबर जुड़ा हुआ होना चाहिए आपका खुद का, आपके PF या uan अकाउंट के साथ। ठीक है, केवाईसी होना पूरा जरूरी है, तब जाके आप अपना PF का पैसा आराम से निकाल पाओगे। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि PF का पैसा कैसे निकालते हैं, PF का पैसा का विड्रॉल का जो फॉर्म है उसको कैसे भरते हैं, प्रॉपर मैं आपको समझाऊंगा। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लेना, क्योंकि हम PF से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपके को लॉगिन कर देना है, epfo लॉगिन लिख देना है। जैसे आप epfo लॉगिन लिखते हो तो उसके बाद में साइट आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुलती है, epfo की ऑफिशियल साइट। यहाँ पर आपको दिख रहा है एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड। यहाँ पर जस्ट नीचे की तरफ आपको मैं दिखाने की पूरी कोशिश करता हूँ uan। ठीक है, यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके आगे बढ़ते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस आता है। मैं आपको दिखा देता हूँ एकदम लाइव। यहाँ से दोस्तों आपको एक क्रॉस का ऑप्शन दिखेगा, इससे क्रॉस से आपको ये हटा देना है बैनर सा। इसके बाद में आपको दोस्तों यहाँ पर दिखेगा uan और पासवर्ड का ऑप्शन। ठीक है, यहीं से ही आपको लॉगिन होना होता है, तब जाके आप लॉगिन होते हो जब आपके पास uan नंबर होता है और पासवर्ड होता है। ठीक है, तो चलिए फटाफट मैं आपको यहाँ से तीर के निशान से समझाता हूँ। यहाँ पर आपको 12 डिजिट का जो uan नंबर है यहाँ डाल देना है, पासवर्ड आपको यहाँ डाल देना है, कैप्चा आपको जो नजर आ रहा है इसको आपको इस जगह डाल देना है और आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। याद रखें, अगर आपका पासवर्ड आप भूल गए हो, खो गया है, आपका पासवर्ड काम नहीं कर रहा है, आप लॉगिन नहीं हो पा रहे हो, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है ना ब्लू कलर का फॉरवर्ड पासवर्ड, इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप नया पासवर्ड बना लेना। उसके लिए ऑलरेडी चैनल पर वीडियो है, sanu godiyal पर आप जाना, uan का पासवर्ड हम भूल गए हैं, PF का पासवर्ड भूल गए हैं, ऐसे वीडियो मिलेगा आपको, आप वह जाके देख लेना, आप अपना फॉरवर्ड पासवर्ड कर लोगे। ठीक है, sanu godiyal YouTube channel. ठीक है, अब दोस्तों आपको मैं यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपके सामने लॉगिन सेकंड फैक्टर का एक ऑप्शन आता है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक आधार कार्ड के ऊपर जो ओटीपी आया है मोबाइल नंबर पर, उसको आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पर डाल देना है, वन टाइम पासवर्ड जहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पर डालने के बाद में दोस्तों थोड़ा इसको आपको प्रॉपर समझाता हूँ, ऊपर की तरफ थोड़ा इसको लेके चलता हूँ। यहाँ से दोस्तों आप देखिए वन टाइम पासवर्ड आपको यहाँ डाल देना है, जिसको ओटीपी बोलते हैं। उसको बाद कैप्चा को आपको यहाँ डाल देना है और सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से ये सब की सभी ऑप्शन को डालने के बाद में सबमिट पर क्लिक करके एकदम लॉगिन हो जाता हूँ। दोस्तों यहाँ से आपका जब साइन इन आप हो जाओगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपको नजर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऑनलाइन सर्विसेज जो लिखा हुआ है ना, इस ऑप्शन से ही आप अपना PF withdrawal फॉर्म भर पाते हो। ठीक है, याद रखें उससे पहले आपकी बैंक की केवाईसी होना जरूरी है, वह भी अप्रूव्ड होना जरूरी है, तभी जाके आप PF का पैसा निकालोगे। ऑनलाइन सर्विसेज पे जैसे आप क्लिक करके आते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन नजर आता है क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस दस सी एंड दस टी, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते के साथ दोस्तों आपके सामने ये ऑप्शन खुलता है कुछ इस प्रकार से। अब दोस्तों आपको यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है ना वह आपको डालना होता है, ठीक है। क्लेम फॉर्म खुल गया है यहाँ से। अब बैंक अकाउंट नंबर आपको वह डालना है जो आपके PF uan अकाउंट के साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ पर लिखा भी हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ, एंटर बैंक अकाउंट, ठीक है। तो इस जगह पर आपको डाल देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर वेरीफाइंग का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं ये सब कुछ भर के आपको एकदम लाइव दिखा देता हूँ, ठीक है। याद रखें अकाउंट नंबर आप सही से डालना, गलती मत करना, नहीं तो आपका यहाँ पर ओपन नहीं होगा। तो चलिए फटाफट ये हमारा ऑप्शन डालने के बाद में कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल जाता है। यहाँ पर ऑप्शन आता है येस और नो का, तो आपको येस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको आगे बढ़ जाना है। जब आप इस पर आगे बढ़ते हो क्लिक करके तो आपके सामने ये ऑप्शन खुलता है कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर दोस्तों आपका जो ऑप्शन है यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नजर आएगा। फिर ग्रीन कलर का आपको दिखेगा कि बैंक अकाउंट आपका एकदम सही है और आपने सही से डाला है। यहाँ पर नीचे की तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होता है प्रोसेस फॉर ऑनलाइन क्लेम। इस ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करते हो तो प्रॉपर आपका जो फॉर्म है PF withdrawal का वह आपके सामने कुछ इस प्रकार से नजर आता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों फॉर्म खुल गया है हमारा, आप देख सकते हो। यहाँ से हम PF withdrawal, PF advance, pension withdrawal तीनों फॉर्म को हम आराम से भर पाएंगे। यही हमारे इस समय ऑप्शन नजर आ रहा है, उसी से हम भरेंगे, ठीक है। याद रखिए जब आपका PF withdrawal का फॉर्म खुलेगा उसको आपको खोलने के लिए I want to apply form जहाँ लिखा हुआ है इस पर क्लिक करके ये खोलना होता है, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं आपको ये फॉर्म को भर के दिखाऊंगा, खोल के दिखाऊंगा। लेकिन याद रखिए जो आपका फॉर्म जो खुलेगा, जो एडवांस खुलेगा या फुल एंड फाइनल खुलेगा, वह I want to apply for पर क्लिक करके पता लगता है। याद रखें जब आपका फॉर्म यहाँ पर उन्नीस और टेन सी खुलता है तो वह तभी खुलता है जब आपकी PF में यूएनए में एक्स डेट डली होती है। यहाँ पर अगर कंपनी में ऑन ड्यूटी होती है तो आपका यहाँ पर एडवांस का ही खुलता है। तो चलिए आपको लाइव दिखा देता हूँ। I want to apply for पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ, इस जगह पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखता है PF एडवांस का, ठीक है। तो PF एडवांस फॉर्म इकतीस फॉर्म हमारा खुला है। अगर उन्नीस खुलता तो उन्नीस भी हम आपको भर के दिखाते पूरा लाइव, लेकिन अगर यहाँ से एडवांस का है तो एडवांस का ही हम आपको प्रोसेस दिखाएंगे। तो चलिए फटाफट एडवांस का फॉर्म कैसे भरते हैं। PF एडवांस फॉर्म इकतीस उन्नीस ten C and ten D, उसको भरने के लिए आपको उन्नीस और टेन सी भरने के लिए आपको एक आपके जो PF या यूएनए है उसके साथ एक्सिट डेट डला हुआ जो होना चाहिए, तभी जाके वह फॉर्म आपका खुलता है, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ, नीचे की तरफ इसको स्क्रॉल करके और पूरा फॉर्म भर के दिखाता हूँ। PF एडवांस का फॉर्म खुला है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सर्विस, यहाँ पर दिख रहा है ना सेलेक्ट सर्विस, तो सेलेक्ट सर्विस पर हम क्लिक करके हम हमारा मेंबर आईडी को चुनेंगे, है ना। तो मेंबर आईडी जो भी आपने कंपनी में काम किया है वह आपको सेलेक्ट कर लेनी है। याद रखें यहाँ से आपको जिस उद्देश्य के लिए PF का पैसा चाहिए, अग्रिम की आवश्यकता है कि purpose for which advance is required, तो हमारी जो रिक्वायर्ड है एडवांस के लिए वह आपको एक पारा सेलेक्ट करना होता है, सेलेक्ट एडवांस पारा। तो पारा कई प्रकार के होते हैं जो epfo के रूल के अनुसार चलना होता है, ठीक है। पारा एंडलेस का भी होता है, एडवांस में पावर कट का भी होता है, हैंडीकैप्ड का भी होता है, और उसके बाद भी अलग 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 पारे होते हैं, उनको सेलेक्ट करके आप अपना निकाल सकते हो, ठीक है।
आवश्यक अग्रिम की राशि, आप कितना पैसे निकालना चाहते हो, कितने पैसे की आपको ज़रूरत है, वह अमाउंट आपको डालना होता है, ठीक है, याद रखें। फिर उसके बाद आपको एम्प्लॉय का एड्रेस डालना होता है प्रॉपर, जो आपके आधार कार्ड के बैक साइड में एड्रेस होता है वह आपको यहाँ पर डालना होता है। डालना वही है जो PF withdrawal फॉर्म भर रहा है जो व्यक्ति, उसी का यहाँ पर एड्रेस डलेगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं आपको लाइव भर के एकदम दिखाता हूँ ये फॉर्म कैसे भरते हैं, ठीक है। तो एक एक चीज़ आपको समझाऊंगा, नोटिस कराऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो जो फॉर्म है हमने भर लिया है, यहाँ पर आधा सा भर गया है, आई वन टू पर हमारा एडवांस फॉर्म भर गया है और सेलेक्ट सर्विस से हमने मेंबर आईडी को चुन लिया है, जिस कंपनी में हमने काम किया था वह सेलेक्ट हो चुकी है। जिस उद्देश्य के लिए हमको PF का पैसा चाहिए वह ऑप्शन पे हमने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको इलनेस ऑप्शन नजर आ रहा होगा, ठीक है, मतलब कि जिस उद्देश्य के लिए चाहिए, purpose for which advance is required, ठीक है। तो यहाँ से यह ऑप्शन भी हमारा सेलेक्ट हो गया है, ठीक है, आप देख सकते हो इलनेस का ऑप्शन चुना है, ठीक है। epfo के रूल के अनुसार हम चल रहे हैं, हमने वही वही सेलेक्ट किया है। याद रखें इलनेस के ऑप्शन से आपका PF का जो एडवांस का पैसा है वह आपका निकाल रहे हो आप, ठीक है। यहाँ से आपका जो अमाउंट है वह आपको भरना होता है, तो अमाउंट भी लाइव भर के आपको दिखा देते हैं एकदम। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद में हमारा एडवांस का पारा के संबंधित हमने फॉर्म भर रहे हैं और हमने अमाउंट भी डाल लिया है जो हमें चाहिए। एम्प्लॉय का जो एड्रेस है वह प्रॉपर आपको भर के दिखाऊंगा। सेलेक्ट स्टेट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, सिटी सेलेक्ट कर लेनी है, पिन कोड की जगह आपको पिन कोड नंबर डाल देना है। आधार कार्ड के बैक साइड में ये सब कुछ एड्रेस होता है। तो उसके बाद में आपको अपलोड स्कैन कॉपी और चेक एंड पासबुक डाउनलोड मतलब अपलोड करके दिखाएंगे, ठीक है, उसको कैसे अपलोड करना होता है। तो चलिए फटाफट मैं आपको दिखा देता हूँ। एम्प्लॉय का मैंने एड्रेस डाल दिया है प्रॉपर, यहाँ से स्टेट डिस्ट्रिक्ट सब कुछ सेलेक्ट कर लिया है। अब चलिए upload scan copy of cheque passbook आपको दिखाता हूँ कैसे अपलोड करते हैं ताकि आपका PF का पैसा उस अकाउंट के अंदर आता है। तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ upload scan copy and cheque passbook. याद रखें आप या तो चेक का इस्तेमाल कर सकते हो या पासबुक का इस्तेमाल कर सकते हो, दोनों में से एक का आपको यूज करना है। चेक का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपके चेक के ऊपर नेम प्रिंटेड होना चाहिए कोने पर, ठीक है। याद रखें PF की जो पासबुक है उसके ऊपर प्रॉपर आपका पर्टिकुलर होना चाहिए एड्रेस वगैरह और आपका नेम सही से होना चाहिए, तब जाके आप उसको लगा सकते हो, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं इसका रूल है जो उसको समझा देता हूँ। चूज फाइल पर जैसे आप क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद में आपको आपका फाइल मैनेजर से आप अपना फोटो को सिलेक्ट कर सकते हो, बैंक या पासबुक की और बैंक पासबुक की या फिर चेक की, ठीक है। और इसके अनुसार आपको भरना है, ये रूल आप जरूर समझ लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों इसको सेलेक्ट करना जरूरी है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना only JPG and JPEG file of minimum सौ के बी एंड मैक्सिमम पाँच सौ के बी साइज is supported. यहाँ पर लिखा गया है कि अगर आप जो भी अपनी PF की पासबुक या चेक की लगाते हो तो वह जेपीईजी एंड जेपीईजी के अंदर होना चाहिए, ठीक है। मिनिमम साइज उसका सौ के बी से पाँच सौ के बी के अंदर होना चाहिए, तब जाके वह सपोर्ट करेगा। और याद रखें उसका बैंक का अकाउंट नंबर वगैरह सही से नजर आना चाहिए। अगर वह आपका सेलेक्ट नहीं होता है, सही से साइज नहीं बैठता है, तो आपको यहाँ पर एक रेड कलर का मैसेज नजर आ जाएगा, नीचे की तरफ, ठीक है। मतलब मतलब इसका यह है कि आपकी सेलेक्ट फोटो नहीं हुई है। व्यू पर क्लिक करके अगर आपका सेलेक्ट हो जाता है तो व्यू पर क्लिक करके आप उसको चेक भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम हमारा फोटो सेलेक्ट करके आपको दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको रेड कलर का मैसेज आ जाएगा नीचे की तरफ अगर आपका सही से सेलेक्ट नहीं होता है तो, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो चलिए फटाफट हमारा चूज फाइल जो आपको दिख रहा है इस ऑप्शन पर मैं क्लिक करके लाइव आपको यहाँ से फोटो सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ से फोटो हमारा सेलेक्ट हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, लिखा भी आ रहा है इमेज हमारी जे पी ई जी, ठीक है, आपको दिख भी रहा होगा। और व्यू पर मैं क्लिक करके उसको चेक भी कर सकता हूँ, आप अपना चेक कर लेना, ठीक है। प्राइवेसी को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए हम आपको दिखा नहीं सकते हैं। यहाँ पर रेड कलर का कोई मैसेज हमको नहीं आया है नीचे की तरफ, ठीक है। और हमारा व्यू पर क्लिक करके उसको चेक कर लेना, आप अपना करना चाहते हो तो कर लेना कि आपकी फ़ोटो कैसा दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद में आपको दोस्तों नीचे की तरफ एक चौकोर दिखता है, इसको आपको भरने के लिए, अपलोड करने के लिए या सबमिट करने के लिए फॉर्म पर क्लिक करना होता है। ये चौकोर है ना, इस पर जैसे आप क्लिक करते हो तो ये ब्लू कलर का हो जाता है और यहाँ पर आपको एक गेट आधार ओटीपी का ऑप्शन नज़र आता है, उस पर क्लिक करके आपको सबमिट करना होता है फॉर्म। तो चलिए फटाफट यहाँ से मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब याद रखें दोस्तों, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख गया होगा, ये चौकोर आपको ये ब्लू कलर में हो गया है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ दिख रहा होगा ऑप्शन गेट आधार ओटीपी, इस ऑप्शन पे दोस्तों मैं यहाँ से क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में हमारा ओटीपी हमको आएगा। याद रखें यहाँ पर लिखा हुआ है note OTP will be send to mobile number registered with UIDAI Aadhaar. यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालने के बाद में आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। तो गेट आधार ओटीपी पर मैंने क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो सक्सेसफुली ओटीपी हमें पहुँच चुका है हमारे मोबाइल नंबर पर जो आधार कार्ड के साथ लिंक है। उस ओटीपी को हम यहाँ पर एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में डाल देंगे और validate OTP submit claim form पर यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। तो चलिए फटाफट मैं आपको ये सब कुछ ऑप्शन डाल के लाइव भर के दिखा देता हूँ। और दोस्तों आप यहाँ देख सकते हो मैंने एंटर ओटीपी डाल दिया है, आपको दिख भी रहा होगा। यहाँ से validate OTP and submit claim form पर मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते के साथ ही दोस्तों हमारा जो फॉर्म है वह यूनिफाइड पोर्टल पर पहुँच जाएगा और हमारा PF विड्रॉल का फॉर्म वह पहुँच जाएगा, ठीक है। उसके बाद उसका PF का जो पैसा है उसको आने का एक अलग से प्रोसेस होता है। एडवांस का अगर निकालते हो तो छः से सात दिन के अंदर आपका बैंक बैंक के अंदर वह पहुँच जाता है, या फिर आप पहले यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है, मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पर लिखा हुआ है OTP has been verified, e KYC updated and PF advance claim form submitted successfully on unified portal, please click here to view PDF. यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप प्लीज़ क्लिक here पर क्लिक करके आप अपना पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। आपका सफलतापूर्वक आपका PF एडवांस का फॉर्म यूनिफाइड पोर्टल पर पहुंच चुका है। अब इसका एडवांस का अगर आप भरते हो तो छः से सात दिन का इसका प्रोसेस होता है अकाउंट में इसका पैसा आने का। और अगर आप दोस्तों PF एडवांस की जगह फुल एंड फाइनल का PF भरते हो उन्नीस और दस सी, उसका वीडियो चैनल पर है, आप जाके विजिट करना SANU GODIYAL पर, वीडियो सभी आपको प्रॉपर मिलेगा। अब यूट्यूब का जो आपका ये मेरा चैनल है इस पर जाना, PF से संबंधित सभी वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है। एडवांस कैसे निकाले, फुल एंड फाइनल कैसे निकाले, उन्नीस फॉर्म कैसे भरे, दस सी कैसे भरे, सब कुछ वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके देखना, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो हमारा फॉर्म भर चुका है और यहाँ पर पीडीएफ भी आप डाउनलोड करके देख लेना। तो दोस्तों इस प्रोसेस के अनुसार आप अपना, अ, PF एडवांस का फॉर्म भर सकते हो। और PF एडवांस का जो फॉर्म है उसका पैसा मैंने आपको बता दिया, छः से सात दिन के अंदर आ जाता है। उन्नीस और टेन सी का फॉर्म अगर आप भरते हो फुल एंड फाइनल का, उसका प्रोसेस उन्नीस का होता है, कम से कम चौदह या से पंद्रह दिन का होता है। और आपका पेंशन का जो पैसा होता है कम से कम सत्रह से अट्ठारह दिन का प्रोसेस होता है। इसके अनुसार आपका PF का पैसा आपके अकाउंट तक आ जाता है। और याद रखें आप अपने अकाउंट को चेक करते रहे इन डे के अंदर जो मैंने आपको बताया। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी जानकारी दी है PF से संबंधित कि PF का पैसा एडवांस में कैसे निकाले। तो दोस्तों आपको PF का फॉर्म भरना आ गया होगा, PF का पैसा निकालने का फॉर्म आप भरना सीख गए होंगे। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।